क्या आप जानते हैं कि एक बार रक्षाबंधन का त्योहार नहीं था, फिर भी लोगों ने एक दूसरे को राखी बांधी थी? जी हाँ दोस्तों, ये घटना 1905 की है, जब भारत के वायसराय लॉर्ड कर्जन ने बंगाल के विभाजन की घोषणा की थी। बंगाल के विभाजन की घोषणा होते ही भारतीयों में आक्रोश फैल गया और इसके विरोध में स्वदेशी आंदोलन का आगाज हो गया। इस आंदोलन में लोगों को उत्साहित और देशभक्ति की भावना जगाने के लिए वंदे मातरम गीत गाया गया। इस दौरान पहली बार वंदे मातरम गीत लोगों का लोकप्रिय गीत बन गया और आंदोलन में लोग बढ़ चढ़कर शामिल होने लगे। इस आंदोलन के दौरान विदेशी वस्तुओं की खरीदारी और उपयोग का बहिष्कार किया गया। बंगाल के क्षेत्रों के प्रमुख शहरों और कस्बों में विदेशी कपड़ों को जलाना आम बात हो गई थी। बंगाल विभाजन के विरोध में ही एकता और भाईचारे को प्रदर्शित करने के लिए भारतीयों ने एक दूसरे के हाथों में राखी बांधी थी। यह आंदोलन छह साल तक चलता रहा। कोई भी क्रांतिकारी पीछे हटने को तैयार नहीं था। देश में लगातार बढ़ते आंदोलन को देखते हुए ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम ने 11 दिसंबर 1912 को दिल्ली दरबार में बंगाल विभाजन का आदेश वापस ले लिया और इस प्रकार यह आंदोलन सफल हुआ।